सभी भैयों को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। मैं Aravali dairy farm, Kishangarh, जिला अजमेर, राजस्थान से Aamir pathan. मैं आपको दिखा रहा हूँ एक बहुत ही शानदार गिर क्रॉस गिर लैंडो गौ माता, ठीक है, जो कि अपने फर्स्ट लैक्टेशन, देखो आप फर्स्ट लैक्टेशन बछिया है। गिर क्रॉस की क्वालिटी देखो आप, गिर क्रॉस की क्वालिटी देखो और नाभि देखो और मुठिया थन। अभी पंद्रह दिन समय है डिलीवरी होने में, पंद्रह दिन का समय है डिलीवरी होने में। फर्स्ट लैक्टेशन पे थोड़ा सा माथे पे टीका भी है, आपको दिख भी रहा होगा वीडियो के माध्यम से। गल कंबल बहुत हेवी है, देखो इसके थनों में कितना प्यारा मुठिया थन है। और कान देखो आप, गिर क्रॉस की जो क्वालिटी है, कान देखो आप, ठीक है, कान, एटीट्यूड, फेस गिर वाला, ठीक है ना। थोड़ी सी कमी है, गरीब घर की गाय है, गरीब घर की बच्चियां है, फर्स्ट लैक्टेशन में डिलीवरी करेगी और थोड़ी हेल्थ में कमज़ोर है, लेकिन ये इस पोजीशन में भी आपको 18 litre per day milk capacity और दूध गाढ़ा और बीमार नहीं पड़ना। देखो आप इसकी क्वालिटी, चेहरा देखो, और चेहरे पे फोकस इसलिए है कि हेल्थ में तो ये कमज़ोर है, लेकिन इसका थन और इसकी जो क्वालिटी जो है प्योरिटी गिर क्रॉस की, वो दिखाना चाह रहा हूँ आपको सिर्फ, ठीक है ना। हेल्थ में कमज़ोर है, उसी हिसाब से आपको उस बजट में मिल जाएगी जिस बजट में लोग सोच नहीं सकते गिर क्रॉस मिलेगी क्या, क्योंकि सबको पता है गिर क्रॉस डेढ़ लाख, लाख, दो लाख ऐसी मिल रही है, लेकिन मैं आपको ये बजट में दूंगा और सोलह लीटर दूध की मेरी घर तक की भी गारंटी है इसकी, क्योंकि ये ब्रीड गिर क्रॉस है, ये शरीर से नहीं अपनी ब्रीड से दूध देगी, ठीक है। और जितना अच्छा खिलाओगे उस उतनी बढ़ती जाएगी, बनती जाएगी, क्योंकि भूखे घर की गाय है, जितना आप खिलाते जाओगे उतनी बनती जाएगी ये। ये क्वालिटी है गिर क्रॉस में। चाहे गिर क्रॉस दो एक इंची का भी थन है ना, तो और एक इंची के थन में भी डिलीवरी कर दी तो उसमें डरने की जरूरत नहीं होती गिर क्रॉस में, वो अपना थन बना लेती है और दूध की क्षमता वही बना लेती है, ठीक है ना। तो इसका थन तो बहुत अच्छा मुठिया थन दिख रहा है अपने को, थोड़ी हेल्थ वाइज कमज़ोर है, लेकिन ब्रीड कैरेक्टर्स में कोई कमी नहीं है, प्योरिटी में कमी नहीं है। आप सोलह लीटर दूध आराम से इसको निकाल सकते हो। और किसान भाइयों के लिए जो गिर क्रॉस का नया गिर लैंडो का शौकीन है, उसको ये छोटी सी चीज़ बता देगी कि गिर क्रॉस क्या होती है। जो बड़ी गायें नहीं ले सकते, ये छोटी सी गाय आप लोगों को बता देगी कि गिर क्रॉस की क्वालिटी क्या होती है, और आप इससे गिर क्रॉस रखना सीख सकते हो, ठीक है।
तो मैं आपको घुमा घुमा के इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप हर जगह से देख ले, कोई चटकी, पैरों में लंगड़ी, या कानों की गुंडी, या गले की कंबल, या नाभि, या फाड़ा सींग जो गिर क्रॉस का होना चाहिए, सफ़ेद पूंछ, सारे सिस्टम में आपको इसी वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ। ठीक है? हेल्थ में कमज़ोर है, ये बात मैं मानूँगा, लेकिन कोई ये कहे कि ब्रीड में हल्की है तो ये बात नहीं मानेंगे। ठीक है? और ये इस पोजीशन के अंदर, इस पोजीशन के अंदर आपको 16 लीटर दूध देगी और सेकंड लैक्टेशन में तो आगे से आगे बढ़ती जाएगी, शरीर बना दोगे तो। ठीक है? अब ये बछड़ी मैंने इसका पूरा डिटेल बताता हूँ आपको और शायद डिस्क्रिप्शन में या वीडियो के एंड में भी डाल दूँ। ये बछड़ी अपनी ही गिर गाय की है, पर जिसके पास थी वो गिर गाय में इंटरेस्टेड था, वो गिर गाय में इंटरेस्टेड था, इधर मेरे पीछे, वो गिर गाय में इंटरेस्टेड था और उसको गिर क्रॉस का मतलब पता नहीं है। ये हमारे यहाँ पे रास बाबरा गांव है नज़दीक में, ठीक है, तो वहाँ पे गिर क्रॉस नहीं रखते, वहाँ गिर रखते थे, ठीक है। तो वहाँ पे ये उसकी माँ के साथ गई थी अपनी गाय के साथ, ठीक है। तो उनके वहाँ पे इसकी वैल्यू नहीं, तो उन्होंने ना तो दूध इतना पिलाया ना इतनी अच्छी केयरिंग की, ठीक है। लेकिन उनको मैंने बोल रखा था कि जब ये बच्ची डिलीवरी पे आएगी मैं ले लूँगा, ठीक है। तो ये डिलीवरी पे आई, उनका कोई फ़ोन आया मेरे पास, तो ये है अपनी गाय की बेटी और चाहते ना तो ये दो लाख की बच्ची भी बन जाती, लेकिन वो इंटरेस्टेड गिर में थे, गिर क्रॉस में इंटरेस्टेड नहीं थे, तो उन्होंने इतना चराया नहीं और करा नहीं। बाकी इसकी माँ की जो थन और दुआ-, दुआरी थी ना, बहुत जोरदार थन और दुआरी थी इसकी माँ की, ठीक है ना। तो मैंने उनको जब ये लेके गए थे, ऐसी चार पांच बच्चियाँ दिल्ली के आसपास भी है और अपनी एक उड़ीसा में भी है और एक अपनी वहाँ पे झारखंड के अंदर भी है एटू डेयरी फार्म वालों के पास। ऐसी अपनी क्या जो पाँच छः बच्चियाँ है ना, ये मेरी नज़रों में है कि अपनी गाय के नीचे गिर क्रॉस गई है, ठीक है, और वो लोगों के वहाँ इनकी वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो मेरी नज़र में है, कभी उधर जाएंगे तो उनको भी मंगाएंगे। ये क्या हमारी गिर गायों के साथ चली तो जाती है, तो लोगों को इनका मतलब पता नहीं होता कि क्या क्वालिटी है। और इसलिए आपने देखा होगा पंजाब वाले भी वो उल्टी क्रॉस दिखाते हैं। गिर क्रॉस उसको बोलते हैं जिसकी माँ गिर हो और बाप एच एफ हो। जो पंजाब में कुछ वीडियो मैंने देखे गिर क्रॉस गाय के वीडियो डालते हैं, वो उल्टा कर देते हैं, वो एफ टू गाय के ऊपर गिर का टीका लगा देते हैं। हंड्रेड परसेंट जो गिर का बुल होता है उसको एच एफ हंड्रेड परसेंट गाय के ऊपर छोड़ देते हैं, ठीक है। तो वो गिर क्रॉस तो आ जाती है, लेकिन जो ब्यूटी जो गिर की आनी चाहिए ना, और जो मिल्क कैपेसिटी, जो दूध का गाढ़ापन, वो पंजाब से आप गाय लोगे ना तब नहीं आएगा।
जो गिर के पेट में जो बच्ची पलेगी ना, गिर क्रॉस, वो गिर के, गिर की ताकत लेके आएगी, वो देसी गाय की ताकत लेके आएगी। और जो पंजाब से गिर क्रॉस आ रही है ना, बहुत कम आते हैं, बहुत रेयर वीडियो मिलेंगे आपको, वो एच एफ हंड्रेड परसेंट के पेट से आती है, तो वो अपनी माँ का खून लेके आती है। और जो हमारे जंगल में गिर क्रॉस मिलेगी ना, वो गिर गाय का खून उसकी रगों में रहेगा, समझ रहे हो? तो ये फ़र्क है अजमेर ज़िले की गिर क्रॉस में और Kishangarh तहसील की गिर क्रॉस में और पंजाब की गिर क्रॉस में, ठीक है। बहुत सी जयपुर अटवाड़े में भी आती है सस्ती सस्ती, पर वो क्लाइमेट शूट नहीं करती है। वो एमेचूरिया होके या पेशाब में ब्लड आके या खाती पीती नहीं है तो वो ख़राब हो जाती है, ठीक है। और लंगड़ापन, कमर मुड़ जाना, ये दिक्कतें आती है उनके अंदर। तो मैं आपको एक नॉर्मल बजट में शानदार गिर क्रॉस गाय दिखा रहा हूँ ब्रीड कैरेक्टर्स के हिसाब से। बॉडी स्ट्रक्चर, शरीर इतना अच्छा नहीं बना हुआ है, पर जो ले आके तैयार कर लेगा तो ये ऐसी ब्रीड है आपको दो महीने में तैयार हो जाएगी। और मेरे पास भी दो महीने पहले आती तो मैं चेंज कर देता इसको, बट अभी फ़िलहाल आई है, मैंने वीडियो डाला है, बिक जाएगी तो ठीक है, नहीं बिकेगी तो घर पे रखेंगे और आपको दो महीने बाद का रिजल्ट दिखाएंगे। बाकी मुझे पता है कि हमारे आसपास में बड़े समझदार लोग हैं, जानेंगे, जानते हैं कि ये क्या चीज़ बनेगी, तो हो सकता है अभी भी बिक जाए।
गर्मी का टाइम है।
आपको गाय पसंद आए तो स्क्रीनशॉट भेज देना, प्राइस और डिटेल मैं व्हाट्सएप पे डाल दूंगा।